फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल देश में लॉजिस्टिक सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए रेलवेज के कंट्रीब्यूशन से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, यूनियन बजट 2023 में PM Gati Shakti national master plan के लिए जो बजट है ना उसे डबल कर दिया गया है। इसके अलावा इंडियन रेलवेज के लिए भी जो एक्सपेंडिचर है वो इस बार एलोकेट किया गया है 2.4 लाख करोड़। वैसे आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेता हूं, PM Gati Shakti national master plan क्या है? देखो, देश में ना इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए ये नेशनल मास्टर प्लान है। डिजिटल प्लेटफॉर्म है पीएम गति शक्ति। डिजिटल प्लेटफॉर्म में ना 16 मिनिस्ट्रीज शामिल हैं। अब कई बार जैसे देखो इंफ्रास्ट्रक्चर इस्टेब्लिश करना होता है ना, जैसे रेल है, रोड है, तो काफ़ी सारी मिनिस्ट्रीज का आपस में कोऑर्डिनेशन लगता है। अब मान लीजिए दिल्ली से लेके मुंबई के बीच में ट्रैफिक इंप्रूव करना है, लास्ट माइल कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश करनी है। अब लास्ट माइल कनेक्टिविटी इंप्रूव करनी है तो रेल, रोड, फ्लाइट्स सब कुछ आ जाती हैं इसमें। तो सारी मिनिस्ट्रीज एक जगह पे इकट्ठा है पीएम गति शक्ति डिजिटल प्लेटफॉर्म में। अगर सारी मिनिस्ट्रीज एक ही जगह पे होंगी तो किसी प्रोजेक्ट के लिए ना उनके अंदर कोऑर्डिनेशन आसानी से हो सकेगा। ये है पीएम गति शक्ति। और PM Gati Shakti national master plan देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए प्लान है, तो इसके लिए बजट डबल कर दिया गया। रेलवेज के लिए भी ज़्यादा खर्च करने का इस बार अनाउंसमेंट हुआ है बजट 2023 में। देखो, जो हमारे देश में फ्रीट मूवमेंट है ना, फ्रीट समझते हो, सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। सामान मतलब जैसे देखो आयरन ओर है, कोल है, अब कोल माइन है फॉर एग्जांपल झारखंड में, और थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है फॉर एग्जांपल हरियाणा में है, तो वहाँ से कोयला आएगा हरियाणा में। तो ये फ्रीट की मूवमेंट का एक एग्जाम्पल है कि सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। अब सबसे ज़्यादा किस मीडियम का यूज होता है सामान भेजने के लिए? क्या रोड ट्रांसपोर्ट से ज़्यादा सामान जाता है या फिर रेलवे से? देखो, कायदे से ना ज़्यादा सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना चाहिए रेलवे से, लेकिन जाता है हमारे देश में अभी रोड पर, रोड से जाता है। 65% जो फ्रीट की मूवमेंट होती है ना, सामान की मूवमेंट होती है, वो रोड से होती है। अब रोड से सामान जाता है, एक तो देखो फ्यूल ज़्यादा कंज्यूम होता है, महंगा पड़ता है, एक्सपेंसिव पड़ता है, रोड पर कंजेशन ज़्यादा होता है, भीड़ भाड़ रहती है रोड पर, एक्सीडेंट्स ज़्यादा होते हैं, इसके अलावा पोल्यूशन भी ज़्यादा होता है।
तो रोड से सामान भेजने से काफ़ी दिक्कत आती है। रेलवे बिल्कुल ज़बरदस्त मोड है कार्गो को मूव करने के लिए, यानी सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करने के लिए। अभी देश में जितना सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है ना, सिर्फ 27% रेलवे से जाता है। टारगेट ये है 2030 आते आते इसे 45% तक लाया जाए कि 45% कार्गो हमारे देश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाए तो रेलवे से जाए। अभी अगर 1.2 बिलियन टन सामान रेलवे से जाता है तो टारगेट ये है 2030 आते आते इसे 3.3 बिलियन टन किया जाए। और इसके लिए ये पीएम गति शक्ति ना जबरदस्त डिजिटल प्लेटफॉर्म है, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म के थ्रू वेरियस मिनिस्ट्रीज के बीच में आपस में कोऑर्डिनेशन आसानी से हो जाता है और इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्टेब्लिश करने का जो टाइम है वो कम हो जाता है। अब देखो एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, जब रेलवे से सामान भेजना आसान है, पोल्यूशन कम है, इजी है, तो रेलवे से सामान फिर भेजते क्यों नहीं है लोग, इंडस्ट्री वाले? उसका रीजन देखो ये है, एक रीजन नहीं है, काफी सारे रीजन हैं। हमारे देश में ना पैसेंजर ट्रेन्स को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, रेलवे ट्रैक्स भी बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हैं, तो इस वजह से ट्रेन्स लेट बहुत हो जाती हैं, सामान लेट पहुंचता है। समझ गए? ये पहला रीजन है कि रेलवेज के थ्रू सामान भेजा जाता है तो लेट पहुंचता है। अब दूसरी चीज ये है, लास्ट माइल कनेक्टिविटी नहीं है। अब जैसे इंडिया के किसी पोर्ट तक सामान भेजना है और भेजना कहां से है, मुंबई रेलवे स्टेशन तक तो सामान आ गया, बट देखो रेलवे स्टेशन से पोर्ट तक कोई कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, बहुत ट्रैफिक है। ये मैंने सिर्फ आपको एक एग्जांपल देके समझाया कि लास्ट माइल कनेक्टिविटी हमारे देश में अच्छी नहीं है। जैसे बॉर्डर एरियाज तक रेल नेटवर्क अच्छा नहीं है, ये दूसरा रीजन है। तीसरा रीजन मैं आपको बताता हूं। देखो रेलवेज में जैसे मालगाड़ी होती है, अब मालगाड़ी में सामान अपलोड करना मतलब सामान लोड करना, बड़े-बड़े जो भारी मात्रा में आयरन ओर है उसको उतारना, फिर बाद में जहां पे जब डेस्टिनेशन तक ट्रेन पहुंच जाती है, इन सब चीज़ों में ना बहुत टाइम लग जाता है। और हमारे देश में ना बड़ी-बड़ी मशीनें नहीं हैं कि जल्दी से सामान की बढ़िया से प्रोसेसिंग हो उसके, इसमें कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा लग जाती है। जबकि ट्रकों में सामान लोड करना ज़्यादा आसान रहता है बजाय कि मालगाड़ियों में सामान लोड करना। इसके बाद ना एक और डेटा है, है 2020-21 का। रेलवेज जो सामान पहुंचाता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर, सबसे ज़्यादा क्या पहुंचाता है? 44% तो देखो कोल पहुंचाता है एक जगह से दूसरी जगह पे, समझ गए। 1.2 बिलियन टन 2020-21 का डेटा है। 13% आयरन ओर, मतलब अगर 100 चीज़ें पहुंचाई, वॉल्यूम 100 है तो उसमें से 44% तो देखो कोल पहुंचाया रेलवे ने 2020-21 में, 13% आयरन ओर, 10% सीमेंट, 5% फूड ग्रेन, 4% फर्टिलाइजर, 4% आयरन एंड स्टील।
इसके अलावा नॉन बल्क कमोडिटीज़ का ट्रांसपोर्टेशन भी काफ़ी हुआ, मतलब ऐसा सामान जो बल्क में नहीं है इतना इतना, लेकिन छोटा मोटा सामान, जैसे कोई अपनी बाइक भेज देता है एक शहर से दूसरे शहर में, कोई साइकिल भेज देता है, उस टाइप में। अब ये जो नॉन बल्क वाला सामान है ना, छिटपुट वाला सामान, इसकी संख्या बढ़ती जा रही है। जैसे देखो 7.6 मिलियन TEU, TEU ये यूनिट है, 20 फुट इक्विवेलेंट यूनिट। 2008 में इतना पहुंचाया रेलवे ने और 2020 में 16.2 मिलियन TEU यानी 20 फुट इक्विवेलेंट यूनिट। समझ गए, ये TEU है ना, कार्गो कैपेसिटी की यूनिट है, पता लगाने की कितना कार्गो गया है। अब देखो दूसरे देश जो है ना वो इस मामले में काफ़ी बढ़िया करते हैं। चाइना जैसे, चाइना वहाँ पे डेडिकेटेड रेल लाइन्स हैं, स्पेशल ट्रेन चलाता है इस प्रकार से डबल डेकर, जिसमें एक के ऊपर एक कंटेनर रख के भेजा जा सकता है। चाइना में इंफ्रा काफ़ी बढ़िया है रेल का, इसलिए वहाँ पे रेल के थ्रू Freight Movement काफ़ी होती है। बट इंडिया में जैसा हमने डिस्कस किया चैलेंजेस काफ़ी हैं। बट देखो अब धीरे धीरे इंडिया में भी इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज हो रहा है। पीएम गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान के अंतर्गत रेलवेज पे काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है। राइटर ये कहते हैं जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट प्रोजेक्ट्स हैं ना उनको कंटिन्यूसली मॉनिटर किया जाए और नए जो प्रायोरिटी एरियाज हैं ना उन पे भी फोकस किया जाए। जैसे देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अब आज के समय में इस प्रकार के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जैसे डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है, सीधा सीधा सामान एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजने के लिए, जैसे वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है, ये जो दिल्ली से मुंबई वाला है।
इसके अलावा और भी डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर हैं, जैसे ये साउदर्न डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर, ये eastern coast dedicated freight corridor, मतलब डेडिकेटेड कॉरिडोर है सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए। इसके अलावा multi modal logistic park establish किए जा रहे हैं। इसको मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। जैसे देखो ये मुंबई है और ये दिल्ली है। अब मुंबई काफी सारे छोटे-छोटे शहरों से जुड़ा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल थाने है, जेएनपीटी है, आसपास के और छोटे-मोटे शहर हैं, और दिल्ली भी आपको पता है कई सारे छोटे-छोटे शहरों से जुड़ा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल गुड़गांव, करनाल, हिसार। अब आमतौर पे होता क्या है, सामान भेजना हो थाने से गुड़गांव में, 10 टन का एक ट्रक जाएगा, सामान लेके जाएगा। जेएनपीटी से सामान जाना है करनाल में, 10 टन का ट्रक जाएगा, सामान लेके जाएगा। लेकिन मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क में क्या होगा, मुंबई से दिल्ली सामान जाएगा, छोटे-छोटे सामान आएंगे, मतलब 10 टन का ट्रक नहीं जाएगा, 50 टन का ट्रक जाएगा। छोटे-छोटे सामान इकट्ठे हो जाएंगे और बड़े-बड़े ट्रक चलेंगे, क्योंकि ये डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है, यहाँ पे बड़े कार्गो को आसानी से भेजा जा सकता है। तो मतलब ना मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क में ना हब एंड स्पोक मॉडल पे ध्यान दिया जाता है, मतलब बीच में एक स्पोक है, जैसे ये मुंबई दिल्ली ये एक हब है और ये सारे स्पोक हैं। स्पोक मतलब जैसे एक साइकिल का पहिया नहीं होता, बीच में हब होता है और फिर वो सारे स्पोक्स होते हैं। उसी प्रकार से मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क में भी ऐसा ही होता है, बीच में एक हब होता है, उसके आर पार यानी बड़े जो शहर है वो छोटे छोटे शहरों से जुड़े होते हैं। तो मतलब पॉइंट ये है कि डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर सरकार स्टैब्लिश कर रही है, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क सरकार स्टैब्लिश कर रही है, प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, पार्टिसिपेशन होना चाहिए। जैसे अभी रेलवेज में हम बात कर रहे थे, सामान को लोड करना है, सामान की प्रोसेसिंग करनी है, प्राइवेट सेक्टर को ये सब काम दे दिया जाए ना, वो ज्यादा बढ़िया ढंग से करेंगे, ज्यादा क्वालिटी के साथ इनोवेशन भी आएगी। जैसे आईआरसीटीसी है, आईआरसीटीसी आजकल अच्छे से काम करती है, खाना वगैरह बढ़िया से सर्व करती है। उसी प्रकार से ये सारा काम किसी प्राइवेट कंपनी को दे दिया जाए तो ज्यादा एफिशिएंसी के साथ होगा। यहां पर देखिए, ये एक सजेशन ये भी है राइटर का कि एक स्पेशल एंटिटी या स्पेशल कंपनी स्टैब्लिश की जा सकती है रेलवेज के अंतर्गत आईआरसीटीसी की तरह, जो इंटरमोडल लॉजिस्टिक्स को हैंडल करे प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर। समझ गए? और देखो, जैसा उबर में होता है ना कि आप कैब बुक कर सकते हो, रेलवेज में भी ना आपको सामान भेजना है, कोई कोच में कोई स्पेस बुक करना है तो ऑनलाइन होना चाहिए। ये जो एंटिटी है ना, जो हमने बात की रेलवेज के अंदर इस्टेब्लिश की जा सकती है, वो सिंगल विंडो का काम करे। जो भी कस्टमर्स अपना कार्गो भेजना चाहता है रेलवेज के थ्रू, इस सिंगल कंपनी पे जाके, कंपनी की वेबसाइट पे जाके बुक कर सके और पेमेंट भी वहीं से कर सके। अभी ना आइडिया नहीं लगता, सामान भेजना है, मान लीजिए दिल्ली से पुणे कोई बाइक भेजनी है, कोई कंप्यूटर भेजना है रेलवेज के थ्रू, कोई भी सामान भेजना है, बड़ा सामान, तो पता नहीं है कैसे ट्रांजैक्शन करें, कैसे हम बुक करें, रेलवे स्टेशन पे जाना पड़ता है, प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट है। समय के अनुसार बदलाव आना चाहिए प्रोसेस में, कस्टमर्स के लिए चीजें आसान होनी चाहिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया रेलवेज के थ्रू Freight Movement से संबंधित। चलते हैं आगे। अब इसके बाद अगला जो आर्टिकल है ना, यूके के नए इलीगल माइग्रेशन लॉ से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। अभी देखो, यूके ने ना अपनी नई इलीगल माइग्रेशन लॉ को अनाउंस किया। कई बार क्या होता है, जैसे छोटे-छोटे बोट्स पर बैठ के रिफ्यूजीज आ जाते हैं यूके में, या फिर लोग आ जाते हैं जो असाइलम मांगते हैं, यूके की सरकार को बोलते हैं कि हम शरणार्थी हैं, आप हमें शरण दे दीजिए, असाइलम दे दीजिए। तो इन सबको रोकने के लिए ना यूके यानी यूनाइटेड किंगडम एक इलीगल माइग्रेशन लॉ लेके आया है। यूके का ये कहना है जो भी लोग ऐसा करेंगे ना, छोटी-छोटी बोट्स पर बैठकर यूके में एंटर होने की कोशिश करेंगे, उनके ऊपर हम बैन लगा लेंगे। वो कभी भी, मतलब वो कभी भी ना यूके के नागरिक नहीं हो, बन सकेंगे, यहाँ पर देखिए, वो कभी भी अगर ऐसे कोई छोटी छोटी बोट पे चढ़ के आएगा बिना कागजात के तो उसके ऊपर लाइफ टाइम बैन लगा दिया जाएगा। वो कभी यूके के नागरिक नहीं बन सकेंगे, कभी यूके में उन्हें री एंट्री नहीं मिल सकेगी। इसके अलावा उन्हें वापस अपने ही भेज, देश में भेज दिया जाएगा जहां से वो आए हैं। फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान से कुछ लोग बैठ के आए हैं छोटी छोटी बोट्स में यूके में, तो उनको वापस पाकिस्तान में भेज दिया जाएगा। अगर पाकिस्तान उनको नहीं लेता है तो उन्हें किसी थर्ड कंट्री में भेज दिया जाएगा, फॉर एग्जाम्पल रवांडा में। अब आपके मन में आया होगा रवांडा इसके लिए क्यों राजी होगा। मान लीजिए बोट में बैठ के कोई यूके गया है, यूके उसको नहीं ले रहा है उन रिफ्यूजीज को, तो रवांडा क्यों लेगा? इसके लिए रवांडा के साथ में यूके ने एग्रीमेंट साइन कर लिया है कि आप कुछ दिनों के लिए, मतलब जब तक कि उनको फाइनल उन्हीं के देश में नहीं भेजा जाता है, आपके यहाँ पे हम उनको रोकेंगे। ऐसा एग्रीमेंट यूके ने रवांडा के साथ साइन कर लिया है। तो देखो ये जो यूके का नया इलीगल माइग्रेशन वाला लॉ आया है ना, इसका क्रिटिसिज्म बहुत ज्यादा हो रहा है।
अब जो देखो ये जो कानून आया है ना यूके का नया इलीगल माइग्रेशन वाला, इसका ना हर तरफ से क्रिटिसिज्म हो रहा है। जैसे United Nations Human Rights Commission वाली जो बॉडी है, इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है यूके को कि कोई मजबूरी में मान लीजिए शरण लेके आया है, अपने देश से भाग के बोट के थ्रू आया है, तो आप तो उसे स्वीकार ही नहीं करोगे। और जबकि देखो 1951 की रिफ्यूजी कन्वेंशन का सिग्नेटरी है ब्रिटेन। इसमें एक प्रिंसिपल ये है कि देखो कोई अगर जान बचा के आपके देश में आया है, मान लीजिए म्यांमार से बोट के थ्रू कोई जान बचा के यूके में आया है, तो यूके उसे वापस मरने के लिए मरने के लिए दोबारा से म्यांमार में नहीं भेज सकता। ये है प्रिंसिपल ऑफ नॉन रिफोलमेंट कि मतलब जिस देश से कोई जान बचा के आया है आप उसे वापस उसी देश में जाने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। तो यूके सिग्नेटरी है 1951 के रिफ्यूजी कन्वेंशन का, और दूसरी जो ह्यूमन राइट्स की बॉडीज हैं वो भी यूके का क्रिटिसिज्म कर रही हैं। वैसे देखो यूके ने इस अपने इलीगल माइग्रेशन लॉ में ना छूट ये दी है, अगर कोई डायरेक्टली उस देश से भाग के आता है जान बचा के, फॉर एग्जांपल सीरिया से, सीरिया से जान बचा के सीधा बोट के थ्रू यूके में आया है, तो उसे आना दिया जाएगा। बट राइटर ये कहते हैं देखो ये जो स्मॉल बोट्स के थ्रू लोग आते हैं ना, वो इतना डिस्टेंस एक ही बार में तो ट्रेवल नहीं कर पाते ना। डायरेक्टली कोई यूके से बोट में बैठेगा और यूके सीरिया से बोट में बैठेगा और यूके आ जाएगा, ऐसा नहीं होता, क्योंकि छोटी बोट इतना लंबा ट्रेवल ही नहीं कर सकती। अब इसके बाद ये बोला जाता है, देखो जैसे ट्रंप बहुत ज़्यादा बोला करते थे इलीगल माइग्रेंट्स के अगेंस्ट, तो उसी प्रकार से ना ये भी यूके में पॉलिटिक्स हो रही है।
जो बाहर से माइग्रेंट्स आए हैं ना, उनके खिलाफ हेट्रेड बढ़ती जा रही है यूके में। तो उसी का फायदा उठा के, या फिर यूं बोलिए लोगों, पॉपुलिज्म है एक प्रकार से, लोगों के इमोशंस को और ज़्यादा मोबिलाइज करने के लिए यूके की सरकार ये कानून लेके आई है। जैसे ट्रंप बोला करते थे बिल्ड that वाल, एक दीवार बना देंगे, फिर वो रोकेगी दीवार, मैक्सिको से जो इलीगल माइग्रेंट्स आते हैं वो नहीं आ पाएंगे यूएसए में। ठीक उसी प्रकार की चीज़ अब यूके कर रहा है। बट देखो यूके और दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया को तो बहुत बहुत बातें बोलते हैं कि आप रोहिंग्याज रिफ्यूजीज के साथ गलत कर रहे हो, उनको वापस भेज के, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आ, ये आपका गलत ला है, आपको नहीं लाना चाहिए था। बड़े बड़े उपदेश दिए जाते हैं इन वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा इंडिया को, लेकिन खुद देखो जब ह्यूमन राइट्स को एड्रेस करने की बात आती है ना, तो वो ध्यान नहीं देते, वो सिर्फ अपना फायदा देखते हैं और उनके देशों में जो पॉलिटिक्स होती है वो चलती रहती है। तो ये दोगलापन है। अश्नीर ग्रोवर जो शार्क टैंक वाले हैं बोलते हैं ना कि तेरा दोगलापन अभी उतारता हूँ, तो ये हमारे जो विदेश मंत्री हैं जयशंकर, वो वेस्टर्न कंट्रीज का दोगलापन आजकल काफ़ी उतार रहे हैं, तो हो सकता है कि इस पर भी वो उतारे। हालांकि यूके के साथ हमारे रिलेशंस अच्छे हैं, वो डायरेक्टली ऐसी कोई बात बोलेंगे संभावना कम है। बट इस प्रकार का कानून लाना ये एक प्रकार से ना जीनोफोबिक बिलीफ को दिखाता है। जीनोफोबिक मतलब बाहर के जो विदेशी लोग हैं उनसे डर, एंटी इमिग्रेंट भावनाएं, मतलब इमिग्रेंट इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो भावनाएं हैं उनको दर्शाता है। इलीगल माइग्रेंट्स देखो बहुत बार किसी देश को डेवलप करने में ना बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। जैसे यूएसए को डेवलप करने में माइग्रेंट्स का बहुत बड़ा रोल है, उसी प्रकार से यूके को डेवलप करने में भी जो माइग्रेंट्स हैं उनका बड़ा रोल है। तो कोई अगर अपनी जान बचा के भाग के आया है या फिर बेटर अपॉर्चुनिटीज के लिए आया है तो थोड़ी सी संवेदना रखनी चाहिए उन लोगों के प्रति। इवन देखो जो अभी प्रधानमंत्री हैं यूके के मिस्टर सुनक, इनके पेरेंट्स बिना अफ्रीका से यूके में आए थे, लेकिन उस समय वो समय अलग था, वो दौर अलग था। आज का जो दौर है वो जीनोफोबिक बहुत ज़्यादा हो गया है कि बाहर से जो लोग आते हैं उनके खिलाफ नफरत, उनको संवेदना की दृष्टि से ना देखना, आज के समय में ऐसी चीज़ें बहुत हावी हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया यूके के नए इलीगल माइग्रेशन लॉ से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, कल देखो, नहीं कल नहीं परसों 8 March को इंटरनेशनल वुमेन डे था, तो उस मौके पर वुमेन से संबंधित काफ़ी आर्टिकल्स आए। ये आर्टिकल एक आया था वुमेन मूवमेंट से संबंधित, इसी में कुछ पॉइंट्स हैं जो हम रिवाइज करेंगे। महिलाओं का पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेशन से संबंधित, आप GS Paper 1 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो इंडियन वुमेन मूवमेंट का जो डायनामिज्म है वो पूरे वर्ल्ड में एक्नोलेज किया जाता है। जैसे फ्रीडम के लिए जब स्ट्रगल चल रहा था तो उस समय महिलाओं ने बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया नेशनल स्ट्रगल फॉर फ्रीडम ने।
बहुत सारी महिलाओं का हम नाम सुनते हैं, जैसे सरोजनी नायडू है, उषा मेहता है, जिन्होंने रेडियो को ऑपरेट किया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। महात्मा गांधी ने एक बात बोली थी, जब एक वुमेन अबला से सबला बन जाती है ना, मतलब वीक से स्ट्रोंग बन जाती है, तो वो सब लोग जो हेल्पलेस हैं वो पावरफुल बन जाते हैं। ये बात गांधी जी ने बोली थी, आप इस्तेमाल कर सकते हो इस कोट को। All India women conference establish हुई 1936 में। इसके अलावा मृणाल गौर के बारे में आपने सुना होगा, महाराष्ट्र में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। सेल्फ हेल्प ग्रुप वाली मूवमेंट चली थी 1972 में। सेवा, सेवा मतलब सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन। सेवा ने वुमेन को इनफॉर्मल सेक्टर में मोबिलाइज करने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया। ईला भट्ट जो एक फेमस वुमेन लीडर थी, उन्होंने काफ़ी बढ़िया योगदान दिया इस सेवा को लीड करने में। सेवा मतलब सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन। इसके बाद चिपको आंदोलन में महिलाओं ने बढ़ चढ़ के भाग लिया, पेड़ों को, फॉरेस्ट को कटने से रोका उत्तराखंड में। निर्भया मूवमेंट में हमने देखा किस प्रकार से न सिर्फ महिलाएं बल्कि पुरुष भी एकजुट हुए कठोर कानून बनाने के लिए, ताकि वुमेन के अगेंस्ट जो ऑपरेशन होता है, सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस आते हैं, उनको रोका जा सके। सबरीमाला में प्रोटेस्ट देखने को मिला, वहाँ पे एक निश्चित एज ग्रुप में महिलाओं की एंट्री पर बैन था सबरीमाला में, लेकिन उसके खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ, मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं वुमेन मूवमेंट के। अब हम डिस्कस करते हैं महिलाओं का पार्टिसिपेशन पॉलिटिक्स में। देखो, हिस्टोरिकली इंडिया में महिलाओं को डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में प्राइमेसी नहीं दी गई है। अब तो फिर भी देखो थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिलता है, लेकिन पहले तो लड़कियां कौन सी क्लास तक एजुकेशन प्राप्त करेंगी, शादी कब होगी, किससे होगी, मतलब ये जो इंपॉर्टेंट लाइफ की चॉइसेस होती है ना, उनमें महिलाओं को से नहीं दिया जाता था। या तो पिता डिसाइड करते, हस्बैंड डिसाइड करते, या फिर भाई डिसाइड करता, जो कि देखो पेट्रियार्की में होता है। आर्टिकल में एक चीज पे ये फोकस किया जाता है, महिलाओं का पॉलिटिक्स में जो कम रिप्रेजेंटेशन है ना, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसकी वजह से महिलाओं का जो ओवरऑल डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाता। आप थोड़ा डेटा देखिए। वैसे तो देखो महिलाएं जो हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन का ऑलमोस्ट हाफ हैं, टोटल पॉपुलेशन का 49.6% महिलाएं हैं, और 2011 के सेंसस के हिसाब से इंडिया में 48.5% जो पॉपुलेशन है वो महिलाओं की है। जहां एक तरफ हमारे देश में सोशल नॉर्म्स देखो ऐसे हैं कि महिलाओं का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन भी डिस्करेज किया जाता है। इवन मोबिलिटी महिलाओं की, मतलब यहां नहीं जाना, वहां नहीं जाना, बाहर क्यों जा रही हो, मोबिलिटी पर भी सवाल उठाए जाते हैं। तो पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेशन तो देखो बहुत दूर की कोड़ी है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, आपको पॉइंट याद हो जाएगा। तीन चार महीने पहले की यह बात है, मैं शिलोंग से गुवाहाटी जा रहा था और जो ड्राइवर भाई साहब थे ना, उनसे अच्छी खासी इंटरेक्शन हो गई। तो बातों बातों में ना उन्होंने बताया कि मेरी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई है, खास करके कोविड के बाद, लॉकडाउन लगने के बाद। उन्होंने ये भी बताया कि मेरी वाइफ काफ़ी ज़्यादा एजुकेटेड है, जो शादी से पहले जॉब किया करती थी। तो मैंने उनसे क्वेश्चन पूछा कि अभी आपकी वाइफ जॉब क्यों नहीं करती, मतलब शादी के बाद छोड़ क्यों दी? तो वो ड्राइवर भाई साहब थे ना, पहली तो टोन थोड़ी सॉफ्ट थी, लेकिन ये बात आई ना एकदम से टोन थोड़ी हार्ड हो गई। बोले नहीं ये मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। मैंने पूछा क्यों, मतलब कारण तो बताओ ना। तो उन्होंने कारण पहले तो बताया नहीं, फिर थोड़ा सा बताया कि भाई साहब काम करेंगी तो उन्हें कोई कुछ बोल देगा, मेरे से सहन नहीं होगा। मतलब जो प्रवृत्ति पहले हुआ करती थी ना कि वुमन जो है वो एक कमोडिटी है, घर संभाल के रखो, वो कमोडिटी पूरी तरह से गई नहीं है। हालांकि देखो मेरा सैंपल साइज इतना बड़ा नहीं है, लेकिन मैंने उस बातचीत में जो महसूस किया वो आपको बता रहा हूं ताकि पॉइंट आपको याद हो जाए। खैर आगे चलते हैं। देखो पॉलिटिक्स तो एक पब्लिक एक्ट है। अगर महिलाएं हाउस होल्ड से इंडिपेंडेंट यानी घर से बाहर अपनी उपस्थिति अगर नेगोशिएट कर सकती है ना, वही लोग, वही महिलाएं पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। अभी रिसेंट में जो पोल्स हुए असम में, सभी कैंडिडेट्स में सिर्फ आठ परसेंट महिलाएं थीं और बाकी चार राज्यों में ग्यारह परसेंट, यानी हर दस में से एक महिला जिसने इलेक्शन लड़ा। इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार अभी फिलहाल पार्लियामेंट में महिलाओं की टोटल रिप्रेजेंटेशन है दस पॉइंट पाँच परसेंट। स्टेट असेंबलीज में तो सिचुएशन और भी ज़्यादा खराब है, नौ परसेंट के आसपास। और ऐसा नहीं है देखो विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज में वुमेन लीडर्स नहीं है, वुमेन लीडर्स तो बहुत हैं, लेकिन उनको टिकट नहीं दी जाती या फिर वो पार्टी में हाशिए पर आ जाती हैं। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020 के अनुसार एजुकेशनल अटेनमेंट के मामले में इंडिया की जो रैंक है वो है 112 आउट ऑफ 153। इससे पता लगता है कि हमारे देश में महिलाओं में एजुकेशन का अभाव भी एक रीजन है जिसकी वजह से महिलाओं की जो पार्टिसिपेशन है पॉलिटिक्स में कम है। और महिलाओं की जो सोशल मोबिलिटी है कि बाहर बहुत कम जाना है, ये एक ऐसा फैक्टर है जिसकी वजह से एजुकेशन प्रभावित होती है। लड़कों को आसानी से भेज दिया जाता है घर से दूर शिक्षा प्राप्त करने के लिए, लेकिन महिलाओं को कम भेजा जाता है रिलेटिवली।
अब कुछ फैक्टर्स की बात कर लेते हैं जिसकी वजह से महिलाओं की जो रिप्रेजेंटेशन है ना वो इंडियन पॉलिटिक्स में कम है। ये फैक्टर्स हैं जेंडर स्टीरियोटाइप्स। मैं आपसे पूछूं जेंडर स्टीरियोटाइप्स का क्या मतलब होता है? देखो जेंडर स्टीरियोटाइप्स का मतलब जैसे कुछ एट्रीब्यूट्स जो हैं वो मेल या फिर फीमेल के साथ जोड़ दिए जाते हैं। जैसे बोल नहीं दिया जाता, आपने भी सुना होगा शर्म औरत का गहना है, महिलाओं को तो घर में रहना पसंद होता है। ये क्या है? ये जेंडर स्टीरियोटाइप है। हर एक का नेचर अलग अलग होता है। किसी लड़की का नेचर हो सकता है ऐसा उसे घर में रहना पसंद हो, किसी लड़के का भी तो हो सकता है जिसे घर में रहना पसंद हो। तो ये जो पर्टिकुलर एट्रीब्यूट्स हम किसी जेंडर के साथ जोड़ देते हैं ना, वो होती है gender stereotyping. Lack of political network, financial strains, unavailability of resources और सबसे लास्ट में lack of political education among the women in the country. ये फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं महिलाओं की पॉलिटिक्स में कम रिप्रेजेंटेशन के लिए। अब इसके बाद नेक्स्ट एस्पेक्ट ये आता है, क्या किया जा सकता है पॉलिटिक्स में महिलाओं की पार्टिसिपेशन को इंक्रीज करने के लिए। देखो बेसिक बेसिक कदम पहले उठाने पड़ेंगे, जैसे जेंडर इक्वालिटी। संविधान में तो महिलाओं को इक्वल राइट्स दिए गए हैं, बट क्या कारण है कि कम लड़कियां देखने को मिलती हैं हायर एजुकेशन में, कम लड़कियां देखने को मिलती हैं कॉर्पोरेट ग्रुप्स में हायर पोस्ट पर? तो वही बात है, ग्लास सीलिंग वाला कंसेप्ट आपने सुना होगा। एक सीलिंग अभी भी है जो महिलाओं को ऊपर नहीं जाने देती, वो सीलिंग दिख नहीं रही है, मतलब कानून नहीं रोक रहा है, लेकिन समाज में एक इनविजिबल जो बाधा है ना वो अभी भी है, जिसकी वजह से महिलाएं ऊपर टॉप पोस्ट पर नहीं जा पाती। वही बात, सिचुएशन देखो धीरे धीरे चेंज हो रही है। जैसे कॉम्बैट फोर्सेस में भी अब वुमेन के पार्टिसिपेशन का रास्ता खोल दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। खैर नेक्स्ट अफर्मेटिव एक्शन, पार्लियामेंट और स्टेट असेंबलीज में महिलाओं के लिए रिजर्वेशन का जो बिल है काफ़ी समय से पेंडिंग है, पास नहीं हुआ है। जैसे पंचायती राज बॉडीज में एक तिहाई रिजर्वेशन महिलाओं को मिला है ना, पार्लियामेंट और स्टेट असेंबलीज में भी मिलना चाहिए। वुमेन एम्पावरमेंट, एजुकेशन और इक्वल हेल्थ एक्सेस मिले महिलाओं को सभी स्फीयर्स में। Next, enforcing property rights. Property rights जो महिलाओं को अब मिले हैं उन्हें इन्फोर्स करना जरूरी है। महिलाओं के नाम पे प्रॉपर्टी देखो इसलिए भी नहीं कराई जाती, आपको भी पता है। सोच इस प्रकार से होती है कि जो लड़कियां हैं उनकी तो शादी हो जाएंगी, वो दूसरों के घर में चली जाएंगी, अगर उनके नाम पे प्रॉपर्टी रही तो हमारी प्रॉपर्टी दूसरे घर में चली जाएगी। तो ये जो सोच है ना, उसके चलते लड़कियों के नाम पे प्रॉपर्टी नहीं करवाई जाती है, अभी भी बहुत कम प्रॉपर्टी होती है। सोशल अवेयरनेस कैंपेन चलाया जाए ताकि जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को तोड़ा जा सके। ये सोशल कैंपेन चलाए जा सकते हैं with the help of educational institutions, media, religious leaders, celebrities और पॉलिटिकल लीडर्स।
अच्छा, आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, वुमन एम्पावरमेंट शब्द आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए व्हाट इज वुमन एम्पावरमेंट, तो क्या लिखोगे? सिंपल ऐसे लिखोगे, woman empowerment means giving powers to women. ठीक है, डेफिनेशन मतलब महिलाओं को पावर देना इज वुमन एम्पावरमेंट। लेकिन जो अच्छी सी डेफिनेशन है ना वो ये देखिए, process of increasing woman access to control over the strategic life choices. जो लाइफ में स्ट्रेटेजिक लाइफ चॉइसेस होती है ना, जैसे शादी कब करनी है, किससे करनी है, बच्चे कितने पैदा करने हैं, ये सब स्ट्रेटेजिक लाइफ चॉइसेस हैं। इन स्ट्रेटेजिक लाइफ चॉइसेस के ऊपर महिलाओं को कंट्रोल देना और उनको अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना ताकि वो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से अपने पोटेंशियल को रियलाइज कर सकें। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं इंडियन वुमेन पॉलिटिशियंस के, आपको पता ही होगा, निर्मला सीतारमन, ममता बनर्जी। लास्ट में सरकार के द्वारा कुछ स्पेशल इनिशिएटिव्स लिए गए हैं महिलाओं को एम्पावर करने के लिए, वो भी आप लिख दीजिएगा। सरकार के द्वारा जो जो स्टेप्स लिए जाते हैं ना वो आप जरूर लिखिए, इससे क्वेश्चन में मतलब आंसर काफी अच्छा हो जाता है। बेशक स्पेसिफिकली ना भी पूछा, पूछा हो तो भी पैराग्राफ की फॉर्म में तीन चार कीवर्ड्स आप जरूर लिख दीजिए। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन उन्नीस सौ बानवे में सरकार ने सेटअप किया थी ये स्टैट्यूटरी बॉडी, ताकि महिलाओं से संबंधित जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल या फिर लीगल सेफगार्ड्स हैं ना उन्हें स्टडी किया जा सके, उनकी इंप्लीमेंटेशन को मॉनिटर किया जा सके। सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में लोकल बॉडीज में महिलाओं को एक तिहाई रिजर्वेशन मिला। National plan of action for the girl child उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर दो हज़ार के बीच में, इस प्लान में क्या था, जो गर्ल चाइल्ड है ना उनकी डेवलपमेंट, उनकी प्रोटेक्शन, उनका सर्वाइवल इंश्योर करना। अल्टीमेटिव जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव था वो ये था गर्ल चाइल्ड के लिए बेहतर फ्यूचर तैयार करना। सबसे लास्ट में national policy for empowerment of women दो हज़ार एक में आई थी। उस समय department of women and child development जो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के अंतर्गत आया करता था, आज के समय में तो यह अलग से मिनिस्ट्री है, तो इस डिपार्टमेंट ने ये प्लान तैयार किया था, ये पॉलिसी तैयार की थी, national policy for empowerment of women. मकसद ये था महिलाओं का एम्पावरमेंट, डेवलपमेंट और एडवांसमेंट। तो ये कुछ इनिशिएटिव्स आप सरकार के द्वारा जो लिए गए हैं वो लिख सकते हो। अब चलते हैं आगे।